हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel open study area पर। आप सभी का डिमांड एक आ रहा था लगातार कि सर प्रीवियस ईयर जो है आप जल्द से जल्द करा दीजिए, तो आपकी बातों को बिल्कुल ही इग्नोर नहीं किया जाएगा और इसको ध्यान में रखते हुए आज हम BPSC TRE 2.0 जो हुआ था TRE 2.0 में, उसके हम हिंदी और इंग्लिश, अगर आपने हमारे ऊपर आशीर्वाद बनाया, चैनल को सब्सक्राइब किए और वीडियो को लाइक करके और अधिक से अधिक संख्या में अगर शेयर किए, तो याद रखिएगा हम कल सारे प्रीवियस ईयर पीजीटी हो, टीजीटी हो या फिर आपका सिक्स टू एट हो, नाइन या जो भी हो आपके पास पीआरटी हो, इन सभी के लिए हम प्रीवियस ईयर आपके पास सामने ला करके रख देंगे। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करते चलिए और भारी संख्या में इसको जो है लोगों के पास पहुंचाने की काम कीजिए। और दोस्तों शुरुआत करेंगे आज six to eight mathematics, Hind, mathematics और उसके बाद साइंस में लैंग्वेज जो सब्जेक्ट था उसमें क्वेश्चन कैसे आए थे, तो सिक्स टू एट वाले स्टूडेंट्स देख लें, बाकी सब लोग भी इस वीडियो को देख लें और उसके बाद हमें बताएं कि आगे आपको किसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन चाहिए। और कल अगर भारी संख्या में अगर सब्सक्राइबर्स यहाँ पर हमको दिखाई दिए तो कल सारे प्रीवियस ईयर्स को है सिक्स टू एट का, यानी कि P R T sorry T R E one और टी आर ई टू सबको निपटा देंगे। और TRE 3.0 जो कैंसिल हुआ यानी कि उसके भी क्वेश्चन हम निपटाने की कोशिश करेंगे। तो बस यहाँ पर शुरुआत करेंगे। जैसे कि लैंग्वेज के क्वेश्चन जो होगा एक से लेकर के आठ तक रहती है, उसमें अंग्रेजी, और उसके बाद नौ से लेकर के तीस तक, उसमें आपको टोटल नौ अंक मंगाने होते हैं। तो BPSC TRE 2.0 में ऐसे क्वेश्चन पूछा गया था। पहला प्रश्न है कि यहाँ पर आपको देखना है डायरेक्शन कि क्वेश्चन नंबर एक से लेकर क्वेश्चन नंबर दो तक fill in the blanks with the suitable article like a an and the, यानी कि ए एंड दी का प्रयोग करना है, एक सुटेबल आर्टिकल के इस्तेमाल करना है दिए गए जो आपके पास आंकड़े हैं उसमें। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर उपलब्ध करा दिया गया है। पहला प्रश्न दिखा दिया। प्रश्न था कि Sarita is going to join as dash BDO. तो बीडीओ को जब लिखेंगे तो ये बी से लिखाएगा, बी एक कॉन्सोनेंट है, यही कारण है कि इसके आगे ए का प्रयोग होगा। ऑप्शन नंबर बी इसको बीपीएससी ने भी आंसर माना था। आगे बढ़ते चलते हैं, दूसरा नंबर क्वेश्चन पूछा गया था dash Washington Post is the must read newspaper in the USA, यानी कि वाशिंगटन पोस्ट जो है वह यूएसए में पढ़ी जाने वाली सबसे अधिकतम पढ़ी जाने वाली न्यूज़पेपर है। तो ऐसे में अगर कोई फेमस चीज़ हो तो उसके सामने दी का प्रयोग करते हैं। बीपीएससी ने भी ऑप्शन नंबर ए इसको यानी कि डी द इसका सही आंसर माना था। Which of the following is not a part of a kitchen, निम्नलिखित में से कौन जो है एक किचन का पार्ट नहीं है, ऐसा प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछा जाएगा। तो किचन के पार्ट निम्नलिखित में से कौन नहीं है, तो तीन का ऑप्शन नंबर जो है डी माना था बीपीएससी ने, more than one of the above, bucket और गीजर उसने इसको किचन का पार्ट नहीं माना था। आगे बढ़ते चलते हैं, अगला क्वेश्चन है कि which among the following is not a fruit, निम्नलिखित में से कौन जो है वह एक फ्रूट नहीं है। कैरोट है, टर्निप है, उसके बाद बीटरूट है। तो कैरोट यानी कि गाजर यानी कि टर्निप यानी सलजम इत्यादि को रख दिया जाएगा। तो इसमें किसको आप जो है एक फ्रूट के अंतर्गत नहीं रखेंगे, तो ऑप्शन नंबर चौथा का ऑप्शन नंबर डी माना गया था, more than one of the above इसमें सही आंसर बताया गया है। आगे बढ़ते चलते हैं दोस्तों, अगले नंबर क्वेश्चन आपके सामने है।
प्रश्न है पांचवा नंबर प्रश्न को देख लीजिएगा। पांचवा नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। प्रश्न पांचवा नंबर कहता है कि look there are dash in the water, यानी कि look there is dash in the water, यानी वाटर में निम्नलिखित में से देखो निम्नलिखित में से क्या आपको दिखाई दे रहा है। पांचवे का यहाँ पर ऑप्शन माना गया था, ऑप्शन नंबर आपके पास सी टैडपोल्स को माना गया था, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर माना गया था। A year is called a leap year if it has, एक साल जो है लीप ईयर के रूप में माना जाता है जब उसमें दिनों की संख्या किसी मंथ में बढ़ जाए, more than in the more day in a month, month में यानी कि दिनों की संख्या बढ़ जाए। अगला क्वेश्चन है son of brother is known as, यानी कि सन ऑफ ब्रदर यानी कि भाई का पुत्र निम्नलिखित में, son of brother, son of brother यानी कि भाई का पुत्र निम्नलिखित में से क्या कहलाएगा? सही answer option number A nephew के नाम से जाना जाएगा। सातवें नंबर ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर माना गया था। Father's sister is known as, पापा की जो सिस्टर होती है बुआ के रूप में मानी जाती है, तो बुआ के लिए कोई ऑप्शन यहाँ पर प्रयोग नहीं किया गया। आठवें का ऑप्शन नंबर ई यहाँ पर सही माना गया था बीपीएससी के द्वारा। अब देखिए BPSC TRE 2.0 में कैसा हिंदी के क्वेश्चन पूछे गए थे मैथ साइंस वाले पार्ट में, तो कौन सी बोली मध्य पहाड़ी हिंदी उपभाषा के अंतर्गत लाई जाती है? सही आंसर है नौवे का ऑप्शन नंबर आपके सामने हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गढ़वाली इसका राइट आंसर माना गया है। अगला क्वेश्चन है कनौजी किस उपभाषा की बोली है? सही आंसर है दसवें का ऑप्शन नंबर बी यानी कि पश्चिमी हिंदी का। आगे बढ़ते चलते हैं अगला नंबर क्वेश्चन ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा गया था कि छोटी बात को बढ़ा चढ़ा कर कहना अर्थ के लिए सटीक मुहावरा निम्नलिखित में से कौन है? तिल का तार बनाना इसका सही आंसर बनाया गया था। तो अगला क्वेश्चन है बारह नंबर क्वेश्चन पूछा गया था कि तुलसीदास ने कवितावली की रचना किस भाषा में की? तो तुलसीदास ने कवितावली की रचना किस भाषा में किया था? सही आंसर है बारहवें का ऑप्शन नंबर आपके सामने सी ब्रज भाषा इसका सही आंसर माना गया है। अगर बात करेंगे वहीं पर तेरहवें नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो तेरहवां नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछा गया था कि राजस्थानी उपभाषा अंतर्गत कितनी बोलियाँ आती हैं? तो तेरहवें का सही आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपके पास सी चार उपभाषाएँ यानी कि बोलियाँ रखी गई हैं। अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर क्वेश्चन की खरी बोली को आर्टिफिशियल डायलेक्ट यानी कृत्रिम बोली किसने कहा था? चौदह का सही आंसर हो जाएगा option number A George Abraham और ग्रियर्सन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि पहाड़ी उपभाषा के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती है? तो पहाड़ी उपभाषा के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी बोली नहीं आएगी? पंद्रहवें का ऑप्शन नंबर आपके पास ए इसको बीपीएससी के द्वारा माना गया था। हम लोग सेट ए देख रहे हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न कहता है कि दखनी को किस अन्य नाम से भी पुकारा जाता है? तो दखनी को निम्नलिखित में से किस अन्य नाम से पुकारा जाएगा? ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त में से एक से अधिक इसका सही आंसर बताया गया। आगे बढ़ते चलते हैं। अगला क्वेश्चन है सत्रह नंबर प्रश्न है आपके सामने। सत्रह नंबर क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध शब्द है? तो निम्नलिखित में से अंत्याक्षरी जो है ये वाला सही लिखा गया है। आगे बढ़ते चलते हैं, नवोढ़ा का संधि विच्छेद निम्नलिखित में से क्या है? तो नवोढ़ा का नौ प्लस ऊढ़ा यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसको बताया गया। उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है और रिजू का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से क्या है? रिजू का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से क्या बताया गया है? उन्नीसवें का ऑप्शन नंबर बी यानी कि सरल इसका सही आंसर हो जाएगा। बीसवां नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा, प्रश्न कहता है बीसवां नंबर ध्यान से देखिएगा और प्रश्न बीसवां नंबर बहुत ही खूबसूरत प्रश्न है, देख लीजिएगा एकदम खूबसूरत बहुत जबरदस्त प्रश्न है यह जो पूछा गया प्रश्न। देखिएगा प्रश्न कहता है कि जो ज्ञात इतिहास के पूर्व का हो। वाक्यांश के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रयोग करेंगे? जो ज्ञात इतिहास के पूर्व का हो उसको प्राग ऐतिहासिक के नाम से जाना जाएगा। आगे बढ़ते चलते बीस के बाद इक्कीस नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहेगा। क्वेश्चन इक्कीस में पूछा गया था कि पारि पारितोषिक किस शब्द का पर्यायवाची शब्द है? तो पारितोषिक निम्नलिखित में से किस शब्द का पर्यायवाची शब्द है? इक्कीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, या इनाम के बदले में हम लोग पारितोषिक के नाम से उसको पुकारते हैं। पर्याय की दृष्टि से प्रश्न कहता है कि पर्याय की दृष्टि से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो सही आंसर है अनुल तुषार जो है यह सही नहीं मिलाया गया है। बाईसवें का ऑप्शन नंबर आपके पास सी हो जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि पाकेट मार शब्द में कौन सा समास लगा हुआ है? तो पाकेट मार शब्द में बीपीएससी ने बताया कि इसको तीसवें का तेईसवें का ऑप्शन नंबर बी इसको आंसर सही मानिएगा, तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन है चौबीस में प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो कृष्ण के अनेक नाम है, ये सही है। बंदूक एक बहुत ही उपयोगी अस्त्र है, ये भी सही है। आपका पत्र धन्यवाद सहित मिला, मुझे लगता है सही उपर्युक्त में से एक से अधिक इसका सही आंसर माना गया है। तो यहाँ पर हो चुका है कुल मिलाकर चौबीस क्वेश्चन। अब पच्चीसवें नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा। पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। प्रश्न कहता है पच्चीस नंबर देखिएगा ध्यान से। प्रश्न कहता है दोस्तों, प्रश्न पच्चीस कहता है कि एक लड़के ने ठीक उत्तर दिया, वाक्य में एक क्या है? तो एक निम्नलिखित में से विशेषण के रूप में प्रयोग किया गया है। पच्चीसवें का ऑप्शन नंबर आपके सामने सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन देख लीजिए क्या कह रहा है। प्रश्न कहता है कि सुंदर शब्द किस वाक्य में क्रिया विशेषण के रूप में प्रयोग हुआ है? तो सही आंसर है कि यह लड़का बहुत सुंदर लिखता है, लिखने की कला यानी विशेषण को सुंदर के द्वारा बताया जा रहा है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, देख लीजिएगा, प्राचीन की भारतीय भारत की प्राचीन भारतीय आर्य भाषा निम्नलिखित में से कौन हो जाएगी? सही आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सत्ताईस का ऑप्शन नंबर डी, यानी एक से अधिक, यानी संस्कृत और पाली, इसको सही आंसर के रूप में चुनेंगे। आगे बढ़ते चलिएगा, सत्ताईस के बाद अट्ठाईसवें नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ये वाली प्रश्न देख लीजिएगा। अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन थोड़ा सा छोटा और कर लेते हैं ताकि आपको दिखाई दे। दोस्तों यह एक संपूर्ण एक वीडियो है और ये पेपर से लिया जा रहा है। निम्नलिखित में से जातिवाचक संज्ञा निम्नलिखित में से कौन सा है? तो अट्ठाईस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपके सामने ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं, जातिवाचक शब्द संख्या है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा तो तत्पुरुष सर्वनाम है? उत्तम पुरुष सर्वनाम है। तो उत्तम पुरुष जो है वो मैं के रूप में प्रयोग करता है। अहम, अवाम, वयम संस्कृत में आपने पढ़ा होगा तो होगा। रोहित अमेरिका में नौकरी करना चाहता है, वाक्य में प्रयुक्त वाक्य स्वरूप निम्नलिखित में से कौन सा है? सही आंसर है कि वह एक इच्छा बोधक दर्शाता है। तो दोस्तों ये था आपके पास हिंदी और अंग्रेजी। उसके बाद देख लीजिए हमारे पास प्रश्न पूर्ण रूप से पड़े हुए हैं, आंसर शीट भी उपलब्ध है। इसको अगर आपने थोड़ा सा भी सहायता कर दिया तो उसके बाद तो फिर समझ लीजिए कि मैं मोटिवेट अगर हुआ तो एक दिन में सारा चीज़ खलास कर दिया जाएगा यहाँ पर। शुक्रिया, जय हिंद।